हे गाईज ये है फोन येर मैं हूं मुगरमली और आपको पता है के वावे P30 Pro लाँच हो चुका है कल पैरिस में और हमने देखा कि सारा टाइम जो वावे के CEO थे Richard Yu वो इस फोन को P30 Pro को Galaxy S10 Plus और iPhone XS Max के साथ compare करते रहे और उनका ये दावा था कि इसमें कुछ ऐसे features हैं जो के हैरान गर देने वाले हैं और बाकी किसी flagship में वो नहीं है तो देखते हैं इसमें कौन से features हैं इसकी camera के specs क्या है तो पहले करते हैं camera specs की बात Huawei P30 Pro में आपको चार camera मिलते हैं और येर पे quad camera setup है जिसमें से 40MP का main sensor है जो के RYB sensor है RGB sensor नहीं है वो होता क्या है वो हम आपको बात में बताते हैं second जो है वो 20MP का ultrawide sensor है और third जो है वो आपके पास 8MP का telephoto sensor है जिसमें 5X तक optical zoom आपको मिलता है उसके बारे में भी बात करते हैं हमारे साथ रहिएगा और जो चोथा sensor है वो हमारे पास TOF 3D sensor है ये depth mapping के लिए use होता है अब करते हैं इसके features की बात तो features हमारे पास बहुत ज्यादा हैं और Galaxy S10 Plus और XS Max के साथ जैसे compare किया गया इसे launch event पे तो उनके मुकाबले में भी हम देखेंगे कि कौन से features इसमें हैं और कौन से नहीं है तो बात करते हैं मावे थर P30 Pro के main sensor की तो main sensor 40MP का है जो के RYB sensor है RYB होता है red, yellow और blue इससे पहले जितने भी smartphone आये हैं market में उन सब में RYB sensor है जो के red, green और blue होता है तो ये दुनिया का पहला phone है इस sensor के साथ जो के 40% more light intake है उसका RYB से उसका फाइदा ये है कि आपकी ज्यादा light intake होती है जिसकी वज़ा से आपकी जो low light photography है वो बहुत ज्यादा improved होती है और even pitch black में भी आप बहुत अच्छी तस्वीरें ले सकते हैं और साथ ही साथ जो light sensitivity है जैसा के हमने कल event पे भी देखा Huawei ने compare किया उसको professional grade cameras के साथ उससे भी ज्यादा होती है इसकी light sensitivity इस sensor की वज़ा से और इसी की वज़ा से ही आप pitch black में अच्छी तस्वीरें ले सकते हैं जो दूसरा most interesting feature है वो हमारे पास zooming capabilities है इस phone की इस phone में 8 mile pixel का telephoto lens है जो के एक periscope lens है periscope का मतलब यह है कि camera के अंदर थोड़ी सी space होती है जिसकी वज़ा से वो अपने lens को move forward और backward कर सकता है अब उसकी वज़े से आपको 5X का optical zoom मिलता है और साथ ही साथ 10X का lossless zoom मिलता है जिसमे details बिल्कुल lose नहीं होती और उस zoom को अगर आप 40MP का जो sensor है जो RYB मैंने आपको पहले बताया उसके साथ combine किया जाए तो आपको 50X का zoom मिलता है और 50X में भी जो loss of detail है वो इतनी ज्यादा नहीं होती तो ये पहला phone है जो 50X के साथ आया उसके पाद हमारे पास night mode आता है जो कि बिल्कुल किसी जादूई तस्वीर की तरह है मतलब पिश ब्लैक में भी आप बहुत ही कमाल की तस्वीरें ले सकते हैं और साथ ही साथ colors भी vivid होते हैं और details भी lose नहीं होती अगर हम कल के event को देखें तो वहाँ पे Huawei के CEO ने S10 Plus के साथ इसको compare करते हुए ये भी कहा कि Galaxy जो है वो Galaxy की picture नहीं ले सकता जबके P30 Pro Galaxy की picture ले सकता है अल्दो ये उन्होंने थोड़ा सा मजाक उड़ाने की कोशिश की बट ये effect था तो ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए possible हुआ क्योंके इसमें एक night mode बहतरीन की समका है जो के F1.6 के aperture की वज़ा से possible है और साथ RYB sensor की वज़ा से possible है चूँके इसकी light sensitivity बहुत स्यादा है, super ISO है इसमें इस वज़ा से ये इतनी अच्छी तस्वीरें ले सकता है उसके बाद हमारे पास TOF camera आता है TOF camera जो है वो 3D camera होता है जो के depth mapping के लिए use होता है P30 Pro में जो TOF camera है वो AR purpose के लिए भी augmented reality के लिए भी use होगा और साथ ही साथ जो real world objects हैं उनकी accurate depth mapping और उनकी accurate measurement के लिए use होगा और इसकी accuracy 98.5% से भी ज्यादा होगी और साथ ही साथ जो आप portrait लेते हैं जिसमें background blur होता है उसमें भी TOF sensor जो है वो आपकी background को blur करने में और depth effect को मजीद natural करने में मदद देगा Huawei के phones में हमने पहले भी ये देखा कि AI आया करती है लेकिन P30 Pro और पिछले phones में ये फरक है कि इसमें AI HDR Plus है जो के improved AI है अब AI सिरफ scene को recognize नहीं करेगी बलके scene के अंदर वाले elements को भी recognize करेगी और जो dark areas और जो bright areas है highlights और shadows है पिक्चर के अंदर उनको balance करेगी उसके बाद हमारे पास एक बड़ा अच्छा feature आता है जो के dual video का feature है इसमें ये होगा कि इसमें दो cameras इकठे shoot करेंगे video एक आपका main sensor होगा जो के video shoot कर रहा होगा और साथ ही साथ आपका telephoto sensor होगा जो के zoom करके video shoot कर रहा होगा उसी object को आप zoom भी कर सकते हैं और उसी object की आप एक wide shot भी ले सकते हैं तो गाइस यह थे वावे P30 pro के specs और interesting features तो इस तरह की बहुत सी videos हम पहले भी आपके लिए लेके आते रहे हैं आगे भी लेके आते रहेंगे हमारा काम ही है तो हमारी video को like कीजिए share कीजिए और चैनल को subscribe करना न भूली और साथ ही साथ हो चोटी bell icon को भी press कीजिए ताकि अगली video में